हेलो बच्चों, नमस्कार। स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel NAGIYA'S LEARNING ADDA पर। आज फिर हम बात करेंगे इंग्लिश ग्रामर के कुछ और अच्छे कॉन्सेप्ट्स की और क्वेश्चंस की और साथ ही साथ वोकेब की भी बात करेंगे। तो चलिए आज की इस क्लास में कुछ इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट की बात कर लेते हैं और आज के कॉन्सेप्ट जो हैं वो क्वेश्चन से रिलेटेड होंगे। जैसे कि अपन को पता है कुछ कॉन्सेप्ट्स, यहाँ पर हम आज कुछ और कंसेप्ट्स की बात करेंगे और जिसमें आज के हमारे जो कंसेप्ट्स हैं वो कौन से हैं देखते हैं। एक होता है, पहला हमारा कंसेप्ट है कि एक होता है comprise of, C O M P R I S E, comprise और इसके साथ ऑफ। और एक होता है कंसिस्ट ऑफ, कंसिस्ट ऑफ। एक होता है कंप्राइज ऑफ और एक होता है कंसिस्ट ऑफ। ये आज के जो क्वेश्चन है ना, ये प्रीपोजिशन टॉपिक से रिलेटेड है। दूसरा हमारा कंसेप्ट ये है कि एक होता है डिस्पाइट ऑफ, डिस्पाइट ऑफ और एक होता है in spite of, in spite of, despite of और इन स्पाइट ऑफ, ये दो। और उसके बाद तीसरे कॉन्सेप्ट की हम बात करें तो वो है एंटर इनटू। कौन सा? एंटर इनटू। और एक होता है कम इनटू या वेंट इनटू। कम भी हो सकता है और गो का जो सेकंड फॉर्म है वेंट, वेंट इनटू भी हो सकता है। और जो फोर्थ कंसेप्ट है हमारा वो कौन सा है? इन्वेस्टिगेशन इनटू, इन्वेस्टिगेट या बोल दें इन्वेस्टिगेट और इसके साथ इनटू। और दूसरा है inquired into, inquired into, okay, inquired into. ये चार कॉन्सेप्ट्स हैं। कौन से चार कॉन्सेप्ट्स आपके सामने हैं? एक तो होता है कंप्राइज ऑफ, एक होता है कंसिस्ट ऑफ, एक होता है डिस्पाइट ऑफ, एक होता है इन स्पाइट ऑफ, एक होता है एंटर इनटू, एक होता है कम इनटू या वेंट इनटू, इन्वेस्टिगेट इनटू और एक होता है इंक्वायर्ड इनटू। ठीक है, चार कंसेप्ट्स हैं, इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस देखते हैं अपन। जैसे क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास ये वाला कि मान लो कि अपने पास क्वेश्चन ये है कि this book This book. मैं आपके सामने क्वेश्चन लिख रहा हूं और आज बारी है आपकी दोस्तों, बताना है कि कहाँ कौन से सेंटेंस में क्या एरर है। मैंने ये कॉन्सेप्ट बताए हैं, इन्हीं कॉन्सेप्ट पर ये क्वेश्चन है। चाहे तो आप कोई बुक नोटबुक निकाल लो, जो भी नोट्स हैं आपके पास बुक है वो निकाल लो, और फिर इन क्वेश्चंस के आंसर आप लोगों को देने हैं। फिर मैं आपको बताऊंगा कि किस में क्या एरर है। और जो क्वेश्चन है वो सारे इन चार कॉन्सेप्ट्स पर ही हैं, कोई अलग से क्वेश्चन नहीं दूंगा, मैं इन्हीं कॉन्सेप्ट्स पे क्वेश्चन दे रहा हूँ। ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, this book comprises comprises of 10 chapters, 10 chapters and no error, no error. एक क्वेश्चन तो है हमारा ये, this book comprises of 10 chapters, ठीक है, ये है हमारा क्वेश्चन। इसके चारों पार्ट हैं। क्वेश्चन नंबर एक के चार पार्ट आपको ढूंढना है एरर क्या है। हमारा दूसरा क्वेश्चन ये है कि this book, दूसरा क्वेश्चन क्या है कि this book, मैं इसी में कंप्राइसिस के स्थान पर अब लगाता हूं consists, consists of ten chapters, of ten chapters. ये है हमारा दूसरा क्वेश्चन और शॉर्ट में लिख रहा हूं अब मैं no error, N E it means no error. ये सेंटेंस का ए पार्ट और ये सेंटेंस का बी पार्ट और ये सेंटेंस का सी पार्ट और ये सेंटेंस का डी पार्ट। तो फटाफट से आप ढूंढते रहिए एरर क्या है। मैं क्वेश्चन लिखूंगा लगभग यहाँ पर एट, क्योंकि मेरे पास जो है ना आठ चीज़ें हैं, one two three four five six seven और एट, और मैं क्वेश्चन भी एट लिखूंगा। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारा क्या है, थर्ड है in spite of, in spite of, in spite of his best efforts, his best efforts, efforts, in spite of his best efforts he failed, he failed, he failed और यहाँ पर है हमारे पास नो एरर। अब ये सेंटेंस का है हमारा ए पार्ट, ये है हमारा सेंटेंस का बी पार्ट, ये है हमारा सेंटेंस का सी पार्ट और ये है हमारा सेंटेंस का डी पार्ट। अब क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे पास। क्वेश्चन नंबर फोर है कि डिस्पाइट ऑफ, अब इंस्पाइट के बदले हम क्या लिख रहे हैं, despite, despite of his, despite of his best efforts, best efforts he failed, he failed. ये है सेंटेंस का, ये हमारा चौथा क्वेश्चन है और ये सेंटेंस का है हमारा फर्स्ट पार्ट, ये है सेंटेंस का हमारा सेकंड पार्ट, ये है हमारा सेंटेंस का थर्ड पार्ट और ये है फोर्थ। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा। क्वेश्चन नंबर फाइव है we entered, we entered, we entered into the room, we entered in, दो ही हैं, तीन लिख दिए मैंने, रूम और नो एरर। अब ये सेंटेंस का है फर्स्ट पार्ट, ये सेंटेंस का है सेकंड पार्ट, ये सेंटेंस का है थर्ड पार्ट और ये सेंटेंस का फोर्थ पार्ट। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा कि he went into, he went into the room, he went into the room और नो एरर। अब ये सेंटेंस का है ए पार्ट, ये सेंटेंस का है बी पार्ट, ये है सी और ये है डी। इसी तरह क्वेश्चन नंबर हमारा है सेवन कि the police, the police investigated into, investigated, investigated into, into the case, investigated into the case. ये है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। अब ये सेंटेंस का है ए पार्ट, ये सेंटेंस का है बी पार्ट, ये सेंटेंस का है हमारा सी पार्ट और आगे मान लो नो एरर है। इधर लिखते हैं थोड़ा सा question number eight. Question number eight है, इसी सेंटेंस को अगर हम ऐसे लिखें, the police, the police inquired, the police inquired into, inquired into the case, inquired into the case और केस और ये है नो एरर। अब ये सेंटेंस का है ए पार्ट, ये सेंटेंस का है बी पार्ट, ये सेंटेंस का है सी पार्ट और डी। अब आपसे पूछा जा रहा है कि सेंटेंस में एरर क्या है। चलिए यहाँ पर हम कुछ एरर्स की बात करेंगे। तो हमने लिखा था यहाँ पर कि कंप्राइज ऑफ और कंसिस्ट ऑफ। कंप्राइज ऑफ नहीं होता है दोस्तों, कंप्राइज के साथ ऑफ नहीं लगेगा, कंप्राइज अकेला आता है। हाँ, कंसिस्ट ऑफ होता है। इसी तरह जो डिस्पाइट है, डिस्पाइट के साथ अगर आप ऑफ लगाओगे तो ये रॉन्ग है, इंस्पाइट के साथ ऑफ आ सकता है।
इसी तरह एंटर के साथ इनटू गलत होता है और कम या वेंट के साथ इनटू सही होता है। इसी तरह इन्वेस्टिगेशन के साथ इनटू गलत होता है और इंक्वायर्ड के साथ सही होता है। तो समझ गए ना आप कॉन्सेप्ट क्या है? कॉन्सेप्ट ये है कि कंप्राइज अकेला आता है, ऑफ नहीं आएगा। कंसिस्ट के साथ ऑफ आ सकता है। डिस्पाइट के साथ ऑफ लिखोगे तो गलत है, इंस्पाइट के साथ ऑफ सही है। एंटर के साथ इंटू लिखोगे तो गलत है, कम या वेंट के साथ इंटू लिखोगे तो सही है। इन्वेस्टिगेशन के साथ या इन्वेस्टिगेटेड के साथ इंटू लिखोगे तो गलत है, इंक्वायर्ड इंटू सही है। अब ये चार कॉन्सेप्ट थे, इस पे आठ क्वेश्चन थे। तो हम देखते हैं पहला क्वेश्चन, यहाँ पर क्या है, कंप्राइसिस। कंप्राइसिस के साथ ऑफ आ रहा है, it means इस सेंटेंस के बी पार्ट में एरर है। ये सीधा ही कंप्राइसिस होगा, this book comprises ten chapters, इस सेंटेंस के बी पार्ट में एरर हो गई। फिर this book consist of ten, ten chapters, हाँ कंसिस्ट के साथ ऑफ आ सकता है जैसे कि ये रहा, तो इसलिए इस सेंटेंस में कोई भी एरर नहीं है। इसी तरह इंस्पाइट ऑफ तो होता है, इंस्पाइट के साथ ऑफ चलेगा आएगा, तो ये सेंटेंस में नो एरर है, बट डिस्पाइट के साथ ऑफ लगा हुआ है तो ये सेंटेंस में गलती है, इस सेंटेंस में ए पार्ट में एरर है। इसी तरह हम आगे बढ़ें तो एंटर के साथ इनटू अगर देगा तो गलत है, वी एंटर्ड द रूम ही होता है खाली, सी पार्ट में एरर है इस सेंटेंस में। हाँ वेंट के साथ इनटू चलेगा, इस सेंटेंस में कोई एरर नहीं है, जैसा कि इस कॉन्सेप्ट में बात हो रही है। इन्वेस्टिगेशन के साथ इनटू गलत होता है तो the police investigation into the case, ये गलत है। इस सेंटेंस को सिर्फ ऐसे ही लिखना था, the police investigated the case, इतना ही सही था, तो इस सेंटेंस के सी पार्ट में एरर है। और हाँ इंक्वायर्ड के साथ इनटू आ सकता है, इंक्वायर्ड इनटू सही है, तो इस सेंटेंस में कोई भी एरर नहीं है। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ महत्वपूर्ण कंसेप्ट। क्लास छोटी ज़रूर होती है लेकिन मोस्ट इम्पोर्टेंट होती है, तो ये छोटी-छोटी क्लासेस जो आपके लिए मैं बना रहा हूँ आगामी परीक्षा के लिए, इन छोटी-छोटी क्लासों का आप आनंद लेते रहें और अपने दोस्तों को भी आनंद दिलाएं और कमेंट ज़रूर किया करें। और आपको समझ में आता है तो भी, नहीं आता है तो क्या इम्प्रूवमेंट होना चाहिए इस क्लास के अंदर वो आप बताते रहें। हाँ समय की कमी की वजह से क्लास छोटी ज़रूर होगी बट मोस्ट इम्पोर्टेंट होगी आपके लिए ही और आपकी आने वाली आगे आगामी परीक्षा के लिए। तो आगामी परीक्षा के लिए बेस्ट ऑफ लक। इसी तरह छोटी-छोटी क्लासों का आनंद लेते रहें।